Electoral Bond को लेकर सुप्रीम कोट ने एक पर फिर से SBI को फटकार लगाई है SBI द्वारा बिना यूनिक नंबर के Electoral Bond का डेटा पेश करने पर सुप्रीम कोट ने नोटिस जारी करके जवाब मांगा है सुप्रीम कोट ने शुक्रवार को कहा कि भारतिय स्टेट बैंक को राजनेतिक दलो द्वारा प्राप चुनावी बॉंड की यूनिक अल्फा न्युमेरिक नंबर का खुलासा करना चाहिए था CGI डीवाइचन रिचूड के अगवाईवाले संविधान पीच ने निर्वाचन आयोग की उस अरजी पर सुनवाई की जिसमें चुनावी बॉंड मामले में न्याले के 11 माश के आदेश के एक हिस्से में संशोधन का अनरोध किया गया है न्याले ने अपने पंजेक को ये सुनिशित करने का आदेश दिया कि निर्वाचन आयोग द्वारा सील बंद कवर में सौपे गए आकडो को स्कैन किया जाए और उन्हें डिजिटल माध्यम से उपलब्द कराया जाए इस पीट में नयामूर्ती संजीव खन्ना, नयामूर्ती बियार गवई, नयामूर्ती जेबी पारदीवाला और नयामूर्ती मनोज मिश्रा भी शामिल है पीट ने कहा कि इस काम को शनिवाज शाम पांच बजे तक पूरा करना बहतर रहेगा और एक पर ये कारे पूरा हो जाने के बाद मूल दस्तावेज निर्वाचन आहुग को वापस कर दिये जाए उसने सुनवाई के दौरान याजिका कर्दा की ओर से पेश हुए वकील प्रिशान्त भूशर और वरिस्ट अधिवक्ता कपल सिब्ल के इन अभ्यवेदनों पर गौर किया कि SBI ने चुनावी बॉंड की विशिष्ट अल्फा न्यूमेरिक नंबर का खुलासा नहीं किया है पीज ने बैंक को नोटिस जारी किया और आगे मामली के सुनवाई के लिए 18 मार्श की तिथी तै की है निर्वाचन आयोग ने अपनी अर्जीर में कहा कि नियालय के 11 मार्श के आदेश में ये कहा गया था कि सुनवाई के दोरां सील बंद लिफाफे में उनके दोरां शीष अधालत को सौपे गए दस्तवेजों की प्रतियां आयोग के कार्याले में रखी जाए लेकिन उसने अपने पास दस्तवेजों की कोई भी प्रतिय नहीं रखी आयोग ने इसमें कहा कि उसने दस्तवेजों की कोई प्रतिय अपने पास नहीं रखी है उसने कहा कि इन दस्तवेजों को वापस किया जाए ताकि वो नियालयों के निर्देशों का पालन कर सके